दोस्तों, अगर मैं 5G services की बात करता हूँ तो भारत के बहुत सारे जगह के अंदर ऑलरेडी 5G service launch हो चुका है। रिलायंस जियो कंपनी की तरफ से ऑलमोस्ट 9 सिटी के अंदर और एयरटेल कंपनी की तरफ से ऑलमोस्ट 11 सिटी के अंदर अपने 5G services को लॉन्च कर दिया है, जो सुनकर हमें काफ़ी अच्छा लग रहा है कि भाई फाइनली भारत के अंदर 5G service आ चुका है। लेकिन दुनिया के डिफरेंट जगह के अंदर जो 5G service को लॉन्च किया गया और उस जगह के अंदर जो स्पीड हमें देखने के लिए मिलते हैं उससे भारत का स्पीड काफ़ी ज़्यादा कम है। कुछ चुनिंदा जगह के अंदर लॉन्च तो हुआ है लेकिन स्पीड काफ़ी कम मिल रहा है एज कंपेयर टू बाकी दुनिया। दोस्तों, अगर मैं 4G services की बात करता हूँ तो वहाँ पर टॉप स्पीड आपको डेढ़ सौ एमबीपीएस तक मिलेंगे, लेकिन 5G services के अंदर टॉप जो स्पीड है वो बीस जी बी पी एस तक के मिल सकते हैं। लेकिन फाइनली हम जो 5G देख रहे हैं ऑन एन एवरेज पाँच सौ एमबीपीएस तक की स्पीड हमें देखने के लिए मिल रहा है, जो बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं है। मिनिमम वन जी बी पी एस तक की स्पीड हमें देखने के लिए मिलना चाहिए था, लेकिन 5G के अंदर मैक्सिमम पाँच सौ एमबीपीएस तक की स्पीड हमें देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? दोस्तों, यहाँ पर विश्वनाथन रामास्वामी जो मेनली प्रेसिडेंट है 5G and digital solution Tata communication का, उनकी तरफ से कुछ पॉइंट्स को यहाँ पर बताया गया है जिस कारण से भारत के अंदर 5G का स्पीड काफ़ी ज़्यादा कम हम नोटिस कर पा रहे हैं। तो क्या है ये कारण, किस वजह से भारत के अंदर स्पीड हमें डेफिनेटली काफ़ी कम देखने के लिए मिल रहा है? चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो के अंदर इसके बारे में पूरा बातचीत जो है वो कर लेते हैं। दोस्तों, विश्वनाथन जी की तरफ से पहला जो पॉइंट यहाँ पर बताया गया वो है कॉन्जेस्टेड नेटवर्क। भारत एक बहुत ही डेंसली पॉपुलेटेड कंट्री है और बहुत ही चुनिंदा जगह के अंदर आपको 5G service देखने के लिए मिलेगा और 5G service जिस जगह के अंदर भी लॉन्च किया गया है वो हाईली पॉपुलेटेड एरिया है और वहाँ पर काफ़ी सारे लोग 5G device को भी यूज़ कर रहे हैं। उसी के साथ साथ 4G के प्लान के ऊपर वो लोग अगर 5G use करना चाहे तो लोग पागल है 5G use करने के लिए। तो ऐसे कम जगह के अंदर 5G service launch होने के बाद भी जो नेटवर्क कंजेशन है वो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने के लिए मिल रहा है और इसी कारण से एक ही पर्टिकुलर नेटवर्क से अगर बहुत सारे लोग एक साथ कनेक्टेड हो जाते हैं तो डेफिनेटली स्पीड के अंदर तो हमें डेफिनेटली डाउनग्रेड देखने के लिए मिलेंगे और वैसा ही चीज़ हमें भारत के अंदर भी देखने के लिए मिला है। उनकी तरफ से एक सोल्यूशन है कि आने वाले टाइम के अंदर जब पूरे भारत 5G से कवर हो जाएंगे तो कुछ पर्टिकुलर जगह के अंदर जो नेटवर्क का स्ट्रेस है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएंगे और आपको प्रॉपर और बहुत ही बढ़िया स्पीड देखने के लिए मिलेंगे, ऐसा चीज़ उनकी तरफ से बताया गया है। सेकेंड जो चीज़ है वो है नॉन स्टैंडअलोन 5G। दोस्तों, रिलायंस जियो जो 5G यहाँ पर लॉन्च कर रहा है वो स्टैंडअलोन 5G launch कर रहा है और अगर आप स्पीड टेस्ट देखते हैं तो रिलायंस जियो के अंदर काफ़ी बढ़िया स्पीड हमें देखने के लिए मिल रहा है। लेकिन अगर मैं एयरटेल कंपनी की बात करता हूँ तो वो नॉन स्टैंडअलोन 5G को लॉन्च किया है, जिसके लिए जो कोर नेटवर्क यूज़ होता है वो यूज़ होता है 4G network और इसी 4G core network को यूज़ करते हुए जो सर्विस एयरटेल यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं वो एक ही कोर नेटवर्क से 4G service और 5G service दे रहा है। इसका मतलब नेटवर्क के ऊपर जो कंजेशन है वो पहले से ही 4G के ऊपर है, उसके बाद 5G आने के बाद और भी ज़्यादा कंजेशन हो गया और इसी कारण से ओवरऑल स्पीड जो है वो काफ़ी कम यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है।
तो telecom कंपनी को अगर बेटर स्पीड देना है तो उन्हें जियो की तरह स्टैंड अलोन के साथ जाना पड़ेगा। अभी आप पूछेंगे कि भाई कंपनी स्टैंड अलोन के साथ जा क्यों नहीं रहा है? देखिए, स्टैंड अलोन के साथ जाने के लिए उन्हें इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रॉपरली क्रिएट करना होगा। रिलायंस जो ठीक कर लिया कि हम प्रॉपरली इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे और उसके लिए काम वो कर रहा है, और इसी कारण से आप देखे होंगे रिलायंस जो का जो 5G availability है वो थोड़ा कम है, लेकिन एयरटेल जो है वो अपने एग्जिस्टिंग 4G service को ही 5G पर अपग्रेड करे ताकि यहाँ पर कॉस्ट कटिंग जो वो किया जा सके। और एयरटेल कंपनी का जो नॉन स्टैंडर्ड 5G है वो डेफिनेटली आपको स्लो स्पीड प्रोवाइड कर रहा है as compare to standalone architecture. उसके बाद थर्ड पॉइंट जो यहाँ पर बताया गया है वो है early days of roll out. इसका मतलब सिंपली अगस्त महीने के अंदर telecom कंपनी को 5G spectrum मिला और I M C 2022 जो फर्स्ट अक्टूबर से चालू हुआ, तो telecom कंपनी को ये फोर्स किया गया कि भाई I M C के ऊपर हमें 5G service को लॉन्च करना है। तो सिंपली दो महीने के टाइम था उनके पास, दो महीने भी प्रॉपरली नहीं था, तो इसके अंदर उन्हें वही पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम को मतलब ज़्यादा ऑप्टिमाइज किए बिना 5G service को लॉन्च करना था। मतलब एक स्पेक्ट्रम अपने ऑप्टिमम सर्विस को तब भी दे पाएंगे जब उन्हें प्रॉपरली ऑप्टिमाइज़ किया जाएगा। तो प्रॉपरली ऑप्टिमाइज होने के बिना मेनली telecom कंपनी अपने 5G service को लॉन्च करने के नाते उन्हें इंस्टेंटली डिप्लॉय करने लगा और इसी कारण से जो है वो प्रॉपर ऑप्टिमाइजेशन देखने के लिए हमें नहीं मिल रहा है और स्पीड जो है वो काफ़ी कम देखने के लिए। तो आने वाले टाइम के अंदर जितना टाइम जाएंगे ऑप्टिमाइजेशन होंगे उतना बढ़िया स्पीड आपको देखने के लिए मिलेंगे। और फोर्थ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया उनकी तरफ से बताया गया है, टेक्निकल ग्लिचेस। एक नया टेक्नोलॉजी जब डिप्लॉय होता है तो डेफिनेटली वो technology purely 100% glitch free नहीं होता, उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स रहते हैं जो धीरे धीरे टाइम टू टाइम यहाँ पर ठीक करना होता है। आप देखे होंगे कि 2016 साल के अंदर जब 4G launch हुआ था तब आ, हमें स्पीड उतना अच्छा देखने के लिए नहीं मिलता, लेकिन धीरे धीरे स्पीड को यहाँ पर इंप्रूव करने लगा। तो सिमिलर चीज़ 5G के अंदर भी होने वाला है। विश्वनाथन जी की तरफ से बताया गया कि आने वाले पाँच साल तक, जी हाँ दोस्तों, आज अभी 2022 चला है तो 2027 साल तक मेनली 5G roll out चलते रहेंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि इंस्टेंटली पूरे भारत कवर हो जाएंगे। पाँच साल का टाइम उनकी तरफ से मांगा है। आज के डेट के अंदर जिस तरीके का 4G service हम यूज़ कर रहे हैं वो similar type of 5G service अगर यूज़ करना चाहे तो पाँच साल का टाइम देना पड़ेगा, फिर जगह telecom कंपनी प्रॉपरली पूरे भारत को कवर कर सकते हैं। तो अगर आप 5G use कर रहे हैं और 5G का स्पीड स्लो हो रहा है तो यही सारे कारण था जिसकी वजह से 5G का कंडीशन आज के डेट के अंदर ऐसा है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SBIRE करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।